Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Rajasthan की प्रमुख सिंचाई परियोजनाओं से संबंधित क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं। पहला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना की आधारशिला कब रखी गई थी? तो मैंने आपको बताया था 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को इंदिरा गांधी नहर की जो परियोजना की शिलान्यास है, आधारशिला है, वो किया गया था। और पहले इसको राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था, राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था, जिसको 2 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया, इंदिरा गांधी नहर कर दिया गया था, इंदिरा गांधी नहर कर दिया गया। ठीक है, तो इसकी जो आधारशिला है वो 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को रखी गई थी। इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान के किस क्षेत्र को सिंचाई और पीने का पानी प्रदान करती है? तो राजस्थान का जो पश्चिमी क्षेत्र है, राजस्थान का पश्चिमी क्षेत्र, वहाँ पर ये सिंचाई और पीने का पानी प्रदान करती है। कौन-कौन से जिले आते हैं इसमें? सबसे पहला आता है गंगानगर, ठीक है, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर, चूरू, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर आदि जिलों को ये लाभ पहुंचाती है। ठीक है, ये तो डायरेक्ट लाभ जिनको पहुंचाती है वो जिले हैं। ठीक है, जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है उसकी सिंचाई क्षमता कितनी है? सोलह पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर, सोलह पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर इंदिरा गांधी परियोजना की सिंचाई क्षमता है। ये भी आपको याद रखना है, सोलह पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर। निम्नलिखित में से पश्चिमी राजस्थान में सिंचाई हेतु किस नहर परियोजना का विकास किया गया है? ऑप्शन है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, चंबल नहर परियोजना, ये पश्चिम में नहीं बहती है, ये पूर्व में बहती है, दक्षिण पूर्व में। ठीक है, सोम कमला अंबा नहर परियोजना, ये भी दक्षिण की है। गुड़गांव नहर परियोजना, ये पूर्व की है, गुड़गांव कैनाल। ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा पश्चिम के लिए इंदिरा गांधी परियोजना हो जाएगी। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सोम कमला अंबा ये दक्षिण में, ये भी आपको याद रखनी है, माही नदी की सहायक है ये। इंदिरा गांधी नहर परियोजना से किन जिलों को सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, बीकानेर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, इन जिलों को इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है। ठीक है, जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है उसकी आधारशिला रखी गई थी 1958 में, उन्नीस सौ अट्ठावन में, 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को। निम्न में से राजस्थान का कौन सा क्षेत्र इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित होगा? तो राजस्थान का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना से लाभान्वित होगा। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थली जिलों में आजकल भरपूर खाद्यान्न फसलें उत्पन्न होती हैं। बिल्कुल सही कथन है। क्यों होती हैं? क्योंकि यहाँ पर इंदिरा गांधी नहर से सिंचाई होती है। तो इंदिरा गांधी नहर ने जैसलमेर और बाड़मेर जिलों में सिंचाई सुविधाएं प्रदान की हैं। तो कथन भी सही है यहाँ पर और कारण भी सही है।
इंदिरा गांधी नहर के पूर्ण होने पर राजस्थान के कितने क्षेत्र में इसके द्वारा सिंचाई का लाभ प्राप्त हो सकेगा? तो करेक्ट आंसर है इसका 16.17 लाख हेक्टेयर, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। पहले जो इसकी सिंचाई परियोजना थी वो 19.63 लाख हेक्टेयर के लिए बनाई जा रही थी, 19.63 लाख हेक्टेयर के लिए, लेकिन अब इसको घटाकर कितना कर दिया गया है, 16.15 लाख हेक्टेयर कर दिया गया है, 16.15 लाख हेक्टेयर। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, 19.65 लाख। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो 16.17 लाख भी करेक्ट होगा। 16.17 लाख हेक्टेयर में सिंचाई इस टाइम की जाती है, ठीक है, मंजूरी दी गई है। इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर कौन सा है? तो मैंने आपको बता दिया था पहले ही, गडरा रोड बाड़मेर, गडरा रोड बाड़मेर, ये इंदिरा गांधी नहर का अंतिम पॉइंट है। जो इंदिरा गांधी नहर का प्रथम चरण है उसके अंतर्गत हरिके बैराज बांध, हरिके, हरिके बैराज बांध, जहाँ पर सतलज व ब्यास नदियाँ मिलती हैं, यहाँ से मसीतावाली हेड, मसीतावाली हेड, मसीतावाली हेड जो कि कहाँ पर है, हनुमानगढ़ में है। मसीतावाली हेड हनुमानगढ़ में 204 किलोमीटर लंबी, 204 किलोमीटर लंबी राजस्थान फीडर, जिसका नाम है राजस्थान फीडर, इसका निर्माण किया गया था। जो प्रथम चरण है उसमें हरिके बैराज बांध से मसीतावाली हेड हनुमानगढ़ तक 204 किलोमीटर लंबी राजस्थान फीडर का निर्माण किया गया है, जिसमें एक सौ नवासी किलोमीटर लंबी मुख्य नहर का मसीतावाली गांव से छतरपुर के निकट पुंगल हेड तक निर्माण किया गया है। फिर यहाँ से एक सौ नवासी किलोमीटर लंबी मसीतावाली हेड से छतरगढ़ के पुंगल हेड तक, छतरगढ़ के पुंगल हेड तक निर्माण किया गया है एक सौ नवासी किलोमीटर का मुख्य नहर का, ठीक है। इसका जो द्वितीय चरण है इंदिरा गांधी नहर का, द्वितीय चरण के अंतर्गत राजस्थान मुख्य नहर पुंगल हेड से जैसलमेर के मोहनगढ़ गांव तक, जैसलमेर के मोहनगढ़ गांव तक, पुंगल हेड से जैसलमेर जिले के मोहनगढ़ गांव तक 256 किलोमीटर लंबी बनाने का प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है। इसके बाद में बाड़मेर जिले की गडरा रोड तक 165 किलोमीटर और अधिक विस्तारित किया जाना प्रस्तावित है। इंदिरा गांधी मुख्य नहर की टोटल लंबाई कितनी है, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए तो मुख्य नहर की टोटल लंबाई है 445 किलोमीटर। इंदिरा गांधी मुख्य नहर की टोटल लंबाई है 445 किलोमीटर। तो दो चरणों में इसका निर्माण हुआ। प्रथम चरण में हरिके बैराज बांध से और मसीतावाली हेड तक 204 किलोमीटर, उसके बाद एक सौ नवासी किलोमीटर कहाँ से कहाँ तक, मसीतावाली हेड से पुंगल हेड तक, और उसके बाद 256 किलोमीटर कहाँ से मोहनगढ़ गांव तक, पुंगल हेड से मोहनगढ़ गांव जैसलमेर तक। तो टोटल 445 किलोमीटर का ये लंबी है, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। ये दोनों 445 किलोमीटर तक लंबी है।
इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई कितनी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका 445 किलोमीटर इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? कुएं एवं नलकूप राजस्थान में सिंचाई के प्रमुख साधन हैं, बिल्कुल सही कथन है। इनसे 68.72% सिंचाई होती है राजस्थान में और जयपुर जिले में सर्वाधिक सिंचाई कुएं एवं नलकूपों से होती है। गंग नहर का निर्माण कार्य 1927 में पूर्ण हुआ था, बिल्कुल सही कथन है। जो गंग नहर है उसका निर्माण 1927 में पूरा हुआ था। इंदिरा गांधी नहर के जल का उपयोग केवल सिंचाई के लिए किया जाता है, बिल्कुल गलत, पीने के पानी के लिए भी किया जाता है, ठीक है। खड़ीन शुष्क राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत विधि है, बिल्कुल सही है। खड़ीन जैसलमेर में स्थित गड्ढों में जो पानी भर जाता है, वर्षा जल संरक्षण की विधि है ये जैसलमेर में, ठीक है। तो जो इंदिरा गांधी नहर है वो राजस्थान की ही नहीं बल्कि भारत की एक विशाल बहुउद्देशीय परियोजना है, जिसे राजस्थान की मरुगंगा, राजस्थान की मरुगंगा या फिर राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। जो इंदिरा गांधी नहर है उसे राजस्थान की मरुगंगा या फिर राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। इसका जो प्रारूप तैयार किया था इंदिरा गांधी नहर का, वो कंवर सेन ने किया था, बीकानेर के इंजीनियर थे कंवर सेन, ठीक है। इसका शिलान्यास किसने किया था? शिलान्यास किया था गृह मंत्री, गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने, गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने, गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने इंदिरा गांधी नहर का शिलान्यास किया था। इंदिरा गांधी नहर से क्वेश्चन आता ही आता है, इसलिए आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन हेल्पफुल लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को जरूर दबाएं।